Hello everyone and welcome to learn everything. अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो Subscribe करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, क्योंकि आने वाली वीडियोस में मैं आपको पूरा NCERT syllabus कराने वाली हूं।
तो आज की इस वीडियो में हम क्लास 6 की book a pact with the sun का chapter 6 the monkey and the crocodile को पढ़ेंगे। तो चलिए बिना वक्त गवाए हम इस चैप्टर को पढ़ते हैं। एक बार एक नदी के किनारे एक बंदर रहता था। उसने अपना घर पेड़ के ऊपर बना लिया था जिस पर बहुत सारे फल लदे रहते थे और वो उस पेड़ पर बहुत खुश रहता था क्योंकि वो दिन भर फलों को खाता रहता था अपनी मर्जी से। बंदर बहुत खुश था लेकिन वो बहुत अकेला था और उसके मन में हमेशा ये रहता था कि उसको कोई एक साथी मिल जाए जिससे वो बात कर सके और जिसके साथ वो अपने फलों को बांट सके। लेकिन आसपास कोई भी नहीं था, यहाँ तक कि कोई दूसरा बंदर भी नहीं था। अब एक दिन अचानक से नदी के किनारे एक मगरमच्छ आया तो बंदर ने उस मगरमच्छ को देखकर फौरन उससे कहा, हेलो, क्या तुम इस नदी में रहते हो और तुम कुछ फल खाना पसंद करोगे? तो मगरमच्छ ने भी बंदर से बड़े प्यार से कहा, गुड मॉर्निंग, मैं तो यहाँ खाने की तलाश में आया हूँ, अपने लिए और अपनी पत्नी के लिए, और मुझे बहुत अच्छा लगा कि तुमने मुझे फल खाने के लिए ऑफ़र किए। तभी बंदर ने पास की डाल से कुछ फल तोड़े और उसको नीचे फेंक दिया। अब मगरमच्छ को फल जो थे वो बहुत अच्छे लगे खाने में। उसने बंदर को धन्यवाद दिया और फिर उसने उससे कहा, क्या अगली बार जब मैं आऊं तो क्या तब भी मुझे थोड़े फल खाने को मिलेंगे? तो बंदर ने उससे कहा, हाँ हाँ ज़रूर, और जितने चाहो उतने मिलेंगे, कुछ तुम्हारे लिए और कुछ तुम्हारी पत्नी के लिए, और तुम जो हो दोबारा ज़रूर आना क्योंकि यहाँ पर मैं अकेला रहता हूँ। अब मगरमच्छ जो है बंदर से रोज रोज मिलने आने लगा और वहाँ आकर वो फल खाता जो कि बंदर जो है उसके लिए नीचे फेंकता था। फिर मगरमच्छ जो है कुछ फल अपने घर भी लेकर जाता था अपनी पत्नी के लिए। अब बंदर और मगरमच्छ दोनों जो थे वो बहुत गहरे दोस्त बन गए थे और वो हमेशा आपस में बातें करते रहते थे और कभी भी उनको जो है बोरियत नहीं होती थी। वो आपस में चिड़ियाओं की बातें करते थे, जानवरों की बातें करते थे और पास के गांव में जो लोग रहते थे उनकी बातें करते थे। जो भी उनकी परेशानियां थी उसके बारे में वो बातें करते रहते थे कि बारिश नहीं हुई है तो अच्छी फसल कैसे होगी। तो इस तरह से वो दोनों जो थे आपस में बातें करते रहते थे।
एक दिन मगरमच्छ जो था वो बंदर के पास जितना समय तक रुकता था उससे कुछ ज़्यादा समय तक रुक गया। अब जो मगरमच्छ की पत्नी थी वो जो है उसका इंतज़ार करते करते परेशान हो गई, क्योंकि उसको जो था साथ में ही अपने बच्चों को भी संभालना पड़ रहा था जो कि नए नए पैदा हुए थे। अब जब मगरमच्छ वापस आया तो उसकी पत्नी ने उससे पूछा कि ऐसा कौन सा दोस्त है तुम्हारा जो तुम्हें इतना पसंद है कि तुम उसके पास इतनी देर तक बैठते हो। तो मगरमच्छ ने कहा, अरे वो तो बहुत अच्छा बंदर है और वो जो है एक फलों के पेड़ पर रहता है और वो तुम्हारे लिए हर दिन फल भेजता रहता है। तुम कहीं ऐसा तो नहीं सोच रही हो कि मैं तुम्हारे लिए फल तोड़कर लेकर आता हूँ, मैं तो पेड़ पर चढ़ भी नहीं सकता। तो मगरमच्छ की पत्नी ने कहा, अच्छा तो एक अच्छा बंदर मिला है तुम्हें। इसके बाद मगरमच्छ की पत्नी ने मगरमच्छ से आगे कहा कि अगर तुम मुझसे कहो तो मेरे लिए तो सबसे बढ़िया खाना जो है ये बंदर ही होगा, मेरे को जो है इसका दिल खाने का मन कर रहा है। अब मगरमच्छ को इस बात को सुनकर गुस्सा आ गया और उसने एकदम से कहा कि ये क्या कह रही हो तुम, मैं ऐसे अपने दोस्त को नहीं मार सकता, जबकि मुझे ऐसा कुछ नहीं है कि मैं टेस्ट बदलने के लिए एक बंदर को नहीं खा सकता, लेकिन मैं अपने दोस्त को नहीं मार सकता। तो मगरमच्छ की पत्नी ने उससे कहा कि तुम अपने दोस्त को जो है मेरे पास यहाँ लेकर आओ, मैं उसे देखना चाहती हूँ। तो मगरमच्छ ने कहा, अच्छा, ताकि मैं उसे यहाँ लाऊं ताकि तुम उसे खा जाओ, कभी नहीं। अब मगरमच्छ की पत्नी जो थी वो उससे बहुत गुस्सा हो गई और वो जो है बहुत गहरे पानी में चली गई और वहाँ जाकर बैठ गई और अपने बच्चों को जो है उनके पिता के पास छोड़ गई और उसने गुस्से में कहा कि तुम इनकी देखभाल करो, मैं तुमसे बहुत गुस्सा हूँ। और वो जो है इसके बाद सीधे पानी में नीचे चली गई। अब बेचारा मगरमच्छ जो था वो बहुत ही बड़े धर्म संकट में पहुंच गया। मगरमच्छ अपनी पत्नी को बहुत चाहता था और उसे अपना दोस्त भी बहुत प्यारा था। फिर आखिरकार उसने फैसला किया कि जो उसकी पत्नी चाहेगी वो वही करेगा, क्योंकि आखिरकार वो उसकी पत्नी जो थी। फिर मगरमच्छ ने अपने आप से कहा कि ये बहुत गलत है कि हम अपने दोस्त को धोखा दे रहे हैं और ये बहुत बड़ा पाप है, लेकिन मैं कर भी क्या सकता हूँ, मैं इसके अलावा कुछ और कर भी नहीं सकता। फिर मगरमच्छ ने सोचा कि मैं बंदर को अपने घर लेकर आता हूँ और फिर देखते हैं कि आगे क्या होगा। फिर मगरमच्छ अगली बार बंदर के पास गया और उसने बंदर से कहा कि मेरी पत्नी तुमको खाने पर बुलाना चाहती है, तो क्या तुम मेरे साथ चलोगे? तुम मेरे साथ आज ही घर चलो। तो बंदर ने कहा, हाँ हाँ, क्यों नहीं।
पर मैं जो हूँ तैराकी नहीं जानता, मुझे तैरना नहीं आता है, क्या मैं तुम्हारी पीठ पर बैठ जाऊँ? फिर बंदर जो है मगरमच्छ की पीठ पर बैठ गया और फिर वो जो है वहाँ से चले गए। अब जब वो बिल्कुल नदी के बीच में पहुँच गए तो वहाँ पर पानी का बहाव बहुत तेज था। अब जो मगरमच्छ था वो जिस वजह से बंदर को ले जा रहा था वो उस बात को ज़्यादा देर तक छिपा नहीं सका। फिर उसने बहुत ही झिझकते हुए बंदर से कहा, मुझे माफ़ करना मेरे दोस्त, अब मुझे जो है पानी में नीचे जाना पड़ेगा। मैं तुम्हें यहाँ पर मारने के लिए लाया था। मेरी पत्नी जो है वो तुम्हारा दिल खाए बगैर नहीं रह पाएगी और इसीलिए मैं जो हूँ तुमको यहाँ मारने के लिए लाया था। गुड बाय मेरे दोस्त। अब बंदर जो था वो एकदम से बहुत डर गया और थोड़ा परेशान हो गया और वो जो था बहुत समझदार भी था और जैसे बंदर चालाक होते हैं वैसे ही वो भी बहुत चालाक था। फिर उसने अपने दिमाग को ठंडा रखा और बोला कि मैं तो तुम्हारे परिवार के लिए कुछ भी कर सकता हूँ, तुम ही तो मेरे अकेले दोस्त हो और फिर मेरी दिल की कीमत क्या है तुम्हारी पत्नी के सामने। तुम कितने बेवकूफ़ हो, तुमने ये बात मुझे पहले क्यों नहीं बताई, मैं अपना दिल साथ में ले आता। तो मगरमच्छ ने बड़े अपनेपन से पूछा कि अच्छा, तो तुम्हारा दिल कहाँ है? मुझे तो लगा कि तुम हमेशा अपना दिल अपने साथ में लेकर चलते हो। तो बंदर ने कहा, नहीं नहीं, वो जो है वो तो पेड़ पर रखा है। चलो एक काम करते हैं, जल्दी से वापस चलते हैं और उसको लेकर आते हैं और तुम्हारी पत्नी जो है उसका इंतजार भी कर रही होगी। और जब बंदर बात कर रहा था तब उसकी बातों में थोड़ा आत्मविश्वास भी आ रहा था। तभी मगरमच्छ ने कहा, हे भगवान, मेरे से ये कैसे गलती हो गई। फिर दोनों जो है इस बात पर जोर जोर से हंसने लगे। फिर मगरमच्छ ने तभी एक यू टर्न लिया और दोबारा वो जो है पेड़ की तरफ पहुंच गए। अब जैसे ही वो नदी के किनारे पेड़ के पास पहुंचे तो बंदर जो था वो झट से कूदकर पेड़ के ऊपर चढ़ गया और उसने चैन की सांस ली। फिर उसने पास की ही डाली से 2 या 3 फल तोड़े और उसे नीचे फेंक दिया और फिर बोला कि तुम्हारी पत्नी को फल ही खिलाओ बजाय मेरे दिल के, और ताज़ा फल खा के दिमाग और शरीर दोनों स्वस्थ रहते हैं। और अच्छा दोस्त, बाय बाय, अगर तुम बुरा ना मानो तो हम कभी दोबारा नहीं मिलेंगे। अब मगरमच्छ जो था वो थोड़ा सा दुखी हुआ क्योंकि उसे अपने मित्र को खोने का दुख था। फिर उसने असली के आंसू भी बहाए। फिर वो मुड़ा और वापस घर की तरफ चले गया। अब उसे घर जाकर अपनी पत्नी को ये बात बताने की भी बहुत जल्दी हो रही थी। तो बच्चों, इसी के साथ हमारा ये चैप्टर समाप्त होता है। धन्यवाद।